युहार नमस्कार अर्दाब सच्रियकाल मैं दिनेश सिर्वास्तो आप देख रहे हैं एडी लाइड रिजिनल ट्रांस्पोर्ट अथरेटी कोलान चाईबासा आज बहुत तिन दिन से मिटिंग हो रहा था वहां मिटिंग का परमीट रोड सेप्टी के उपर में बहुत अधिक गहन हुआ और इसमें हिसाब से परमीट पास किया गया आज हमारे साथ सिम्भूम बस ओनर के अधियक्ष है उनसे बात करते हैं कि सर जो परमीट पास हुआ जो रोड सेप्टी में काम हुआ क्या आप उससे संतुष्ट है और भी कुछ बात है तो आप हमारे चैनल में रखिए हम इसको दिखाएंगे मेरा नाम प्रदीप अगरवाल हुआ और मैं गत दस सालों से शिम्भूम बस ओनर रिशेशन का अधियच हूँ और जहां तक है कि हम लोगों का कुलान परमंडल 2016 में हम लोगों का कुलान परमंडल बना आटिये आया जो कि उस समय से एक दो मीटिंग हुई हम लोगों का 2017 में उसके बाद 2017 के बाद पिर मीटिंग नहीं हुई हम लोगों का 2017 के बाद जो भी permit दिया गिया, stage carriage permit दिया गिया, उसके बाद 2019, 2020, 2021, 2022 नहीं हुआ, क्योंकि पहले NDA की सरकार थी, तो NDA के जो गैर सरकारी सदस थे, वो जब NDA की सरकार खतम हुई, तो फिर वो साथी साथ वो सदस भी खतम हो गया, लेकिन बीच में करोना काल आ जाने के कारण और भी बहुत सारा मामला था, वो सबको सलट, ते हुए अभी हम लोगों का टोटल जहारखंड में पांच परमंडल है, अब पांचों परमंडल में दो-दो गैर सरकारी सदस मनोनित हो चुके हैं, और इसी के हिसाफ से हरे एक परमंडल में, अब हम लोगों का बैठक हो रह जिसमें हमारे परमंडल के जो कमिशनर होते हैं वो अध्यच होते हैं हमारे जो परमंडल के आर्टिये के शकेट्री होते हैं वो एक मेंबर होते हैं तथा दो मेंबर है सो गेर सरकारी मेंबर होते हैं हम लोगों का कुलान में 186 परमिट का आवेदन पड़ा है इस बार जिसमें पहला सुकरवार को जो बैठक हुई उसमें 40 परमिट का निराकरन किया गिया बहुत सारे ऐसे मामले आएं जिसमें कि क्या था कि पेपर बहुत अनकंप्लीट था कुछ अधूरा पेपर था जिसी का फिटनेश नहीं है किसी का टैक्स नहीं है तो वो सब परमिट को रोक दिया गिया आज टोटल 40 के बाद 60 आज हैसो उसको कंप्लीट किया गिया जो की 100 कंप्लीट हो गिया और कल फिर 50 रखा गिया है जो की कल है 150 किया जाएगा जहां तक कि अभी जो हमारे सदस बने हैं चाहे हमारे जो अभी चेर्मेन हैं ये इतनी पारदर्शिता से काम कर रहे हैं कि साइध हम अपने लाइफ में ऐसी पारदर्शिता काम नहीं देखा था एक बस मालिकों को जो आवेदन करता है उनको बुलाया जा रहा है जो अपत्ती करता है उनको बुलाया जा रहा है और कहां आपकी अपत्ती है वो अपत्ती को है सुनवाई की जाती है सब का पेपर चिक किया जाता है अगर किसी का पेपर में कोई गलती है कोई पेपर गलत ह तो उस permit को रद कर दिया जा रहा है काम के साथ पिछली बिल भी जमा करना अब ही क्या है कि पहले क्या होता था कि दो मिनट पार्मिट दे दिया जाता था किसी भी रूट में लेकिन अभी जो बैठक चल रही है इस बैठक में बड़ी गाड़ी जो 40 सीट से उपर है उसको है 10 मिनट का समय दिया जा रहा है जो छोटी गाड़ी है उसको 5 मिनट का समय दिया जा रहा है अब जहां तक ये है कि हम लोगों का बेवसाई हम लोगों का बेवसाई जो है वो समझे कि आज के समय में एक कल्यूगी हाथ ही पालना है जैसे कि डिजल का रेट इतना बढ़ गिया पार्ट का रेट परती दिन बढ़ता जा रहा है टैक्स बढ़ता जा रहा है आज के दिन में अगर हम लोग एक परमिट को अपलाई करते हैं तो उसमें सिर्फ हम लोग को पान सुर्पया लग रहा है लेकिन अगर को पचीश सो रुपया लगेगा जो कि वो चीज नहीं होना चाहिए यह हम मैं जारखन सरकार परिवन विबाग से मैं बिंती करता हूं और मांग करता हूं कि जो अपती का जो पैसा जो फीश है उसको कम किया जाए दूसरी चीज यह है कि आज एक नया यह निकला है कि ग्रीन फीश जो लिया जा रहा है वो 17,000, 18,000, 12,000 रुपया ग्रीन चार्ज जोड़ा जा रहा है जो कि वो गारी का जब हम लोग बस का पिटनिस कराने जाते हैं तो वहां पर हम लोगों को देना पड़ता है जब हम टैक्स दे रहे हैं जब हम कहीं भी टॉल टैक्स भी जो लगता है एक तो परिवहन बेशाय ऐसा ही चर्मराया हुआ है परिवहन बेशाय की स्थिती बहुत ही धैनी है बहुत से ऐसे बस मालिक है जिनका जो अपना जो बैंक से गाड़ी लेते हैं बैंक से करवाते हैं और बैंक का पैसा नहीं देने सकते हैं आप हमेशा सुनते होंगे कि बस है सो उसका चना गिया अब उसके लिए आप कितना तयार है दूसरी चीज की सरकार अभी बजट में पास की कि 15 साल से जितने भी पुराने गाड़ी है उसको भी अब इसक्रेप माना जाएगा तो क्या आप उसके लिए तयार है नहीं मैं नहीं तयार हूँ क्योंकि हमारा ज्हारकंट इस्टेट जो बहुत ही पिछडा राज है और वह बिहार से बटवारा करके उसको ज्ञारखन बनाया गिया है अभी ज्ञारखन का इंप्रा स्टेक्चर सही नहीं है पहले इंप्रा स्टेक्चर सही करें आज के दिन में अगर मैं कोई एक इलेक्टिक गाड़ी बस खरीता हूं चाहे कारी गाड़ी ले करके क्या फाइदा है दूसरी बात यह है 15 साल का है यह 15 साल का जो हम लोगों का जारखन के लिए यह सूट नहीं करता है क्योंकि हम लोगों का जारखन जो है वो देहाती छेत्र जादा है यहां के आदिवासी इकनामी सपोर्ट नहीं कर रहा है इसको कम से कम 17 साल 18 साल करना चाहिए फच्ट दूसरी चीज़ क्या है कि करोना काल दो साल हम लोगों का करोना काल रहा दो साल करोना काल में हमारा भारत सरकार के निर्देश से भारत सरकार के आदेश से सभी गाड़ियां को बंद कर दिया गिया तो वो जो दो साल जो अगर मालते हैं 15 साल का आप ही रखते हैं तो दो साल को आपको extension देना चाहिए था क्योंकि दो साल आपकी गाड़िया खड़ी रही है तो उसको दो साल का extension करके 17 साल करना चाहिए जिसकी मांग हम लोग है सो परिवहन विभाग में कर चुके हैं परिवहन मंत्री जी से भी कर चुके हैं और उन लोगों से आश्वाशन भी हम लोगों को मिला है कि ठीक है अगली बैठक में हम लोग इस पर विचार कर सकते हैं हम लोग इस पर विचार करेंगे जो सरकार से मां पूरिए अच्छी तरह से रखां को एडी लाइफ को देखने के लिए धन्यवाद साथ ही आप सभी को मिल रहें अपार प्यार शहयोग उन से भी ज्यादा धन्यवाद और अभार एडी लाइफ को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने सुझाओ कमेंट बॉक्स में जरूर दे देखते रहें एडी लाइफ